नमस्कार, मैं हूं Yogesh Rana और बात करते हैं Uttarakhand में बदल रही राजनीति पर। भाजपा के पूर्व मुख्यमंत्री Trivendra Singh Rawat, भाजपा के प्रदेश महामंत्री Kuldeep Kumar और मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami के लिए सीट खाली करने वाले Kailash Gahtodi को पीछे छोड़ते हुए भाजपा ने डॉक्टर कल्पना सैनी को राज्यसभा का उम्मीदवार बनाया है। वैसे तो Uttarakhand भाजपा ने अपने पैनल में 10 लोगों का नाम शामिल किया था, 10 लोगों का नाम केंद्रीय नेतृत्व को भेजा था और इनमें राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग की अध्यक्ष Kalpana Saini का नाम भी शामिल था। लेकिन सारे दिग्गजों को मात देते हुए बाजी Kalpana Saini के हाथ लगी है, यह एक समझने वाली बात है। ऐसा कैसे हुआ और भाजपा ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि Trivendra Singh Rawat के करीबी तो यह मानकर बैठ गए थे कि राज्यसभा की सीट के साथ त्रिवेंद्र सिंह का पुनर्वास हो जाएगा Uttarakhand की राजनीति में, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि Trivendra Singh Rawat के पास अभी कोई पद नहीं है। Trivendra Singh Rawat एक्टिव दिखते हैं, लेकिन भाजपा में उनके पास कोई पद नहीं है। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, उनको राज्यसभा का टिकट मिला नहीं। मैंने पहले भी कई बार कहा है कि Uttarakhand की राजनीति करवट ले रही है। जब कांग्रेस ने Uttarakhand में दलित कार्ड खेलते हुए यशपाल आर्य को नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी दी थी, मैंने उस वक्त भी कहा था, जब भाजपा ने अपने मंत्रिमंडल में रेखा आर्य के होते हुए एक और दलित चेहरे को शामिल किया था, मैंने उस वक्त भी कहा था। और आज हरिद्वार से ओबीसी कार्ड खेलते हुए भाजपा ने Kalpana Saini को राज्यसभा का टिकट थमाया है। मैं आज भी यही बात कहता हूं कि Uttarakhand की राजनीति धीरे धीरे करवट ले रही है और 2027 तक यह पूरी तरीके से बदलने वाली है। राजनीति में व्यक्ति और इच्छाएं महत्वपूर्ण नहीं होती है। राजनीति में परिस्थितियां और उन परिस्थितियों के अनुरूप लिया गया सही फैसला सही समय पर महत्वपूर्ण होता है। जिस दिशा में भाजपा कदम दर कदम बढ़ रही है। आप याद कीजिए, मैंने कहा था कि जब Pushkar Singh Dhami का मंत्रिमंडल शपथ ले रहा था तो उसमें नई कैबिनेट में जो नई कैबिनेट बनाई गई थी उसमें 3 ब्राह्मण, 3 ठाकुर, 2 दलित और 1 बनिया चेहरे को शामिल किया गया था। दलित समुदाय से आने वाले चंद्रनाम दास और रेखा आर्य को मंत्रिमंडल में शामिल किया गया। ये दोनों लोग कुमाऊं क्षेत्र से आते हैं और गौर करने की बात है कि अल्मोड़ा के सांसद भी अजय टमटा है और वो भी कुमाऊं कुमाऊं क्षेत्र से ही आते हैं। यह तो एक बात हुई जिस पर गौर करने की जरूरत है। अब दूसरी बात की बात करें तो आप विधानसभा चुनाव के परिणाम को याद कर लीजिए। हरिद्वार और ऊधम सिंह नगर में भाजपा को सबसे बड़ा झटका लगा है। यह ठीक बात है कि भाजपा ने 47 विधायकों के साथ बम्पर जीत हासिल की है, लेकिन खुद मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami अपनी खटीमा सीट हार गए। ऊधम सिंह नगर और हरिद्वार में भाजपा को खूब नुकसान हुआ, खूब भीतरघात की बात उठी, जिस कारण भाजपा इन दोनों जिलों में 2017 का इतिहास नहीं दोहरा पाई। ऊधम सिंह नगर की 9 में से भाजपा को 4 और हरिद्वार की 11 में से भाजपा को बस 3 सीटें मिल पाई, जबकि इन दोनों जिले में 2017 में भाजपा ने जोरदार जीत दर्ज की थी। दो बातों पर गौर करने की जरूरत है इन सारी बातों को देखते हुए। एक, इन दोनों जिलों में ही भाजपा संगठन में सबसे बड़ा झगड़ा है।
जो सामने आया है, भाजपा ने जो अंदरूनी समीक्षा कराई है हार की, उसमें भी सीधे सीधे सामने आया है। और बार बार बात उठती रही है कि इस भीतरघात की हार को लेकर इन दोनों जिलों से निपटा कैसे जाए, और बात यह उठती रही है कि भीतरघात करने वालों पर एक्शन किया जाए। और दूसरी बात, इन दोनों जिलों में ही मुस्लिम आबादी सबसे ज्यादा है। कई सीटें तो ऐसी है जहां पर मुस्लिम आबादी डिसाइडिंग फैक्टर है, यानी यहां पर भाजपा को विरोधी और अपनों दोनों से जीतना है। और इसके लिए एक ही रास्ता है, नई समीकरण बनाए जाए जो समय की मांग बन रहे हैं। यानी 2024 की लड़ाई इन दोनों जिलों में कठिन है और इन दोनों जिलों में ओबीसी मतदाता सबसे ज्यादा है, यह भी एक सच है। इसीलिए सारे समीकरण साधने के लिए भाजपा ने Kalpana Saini को राज्यसभा भेजने का फैसला लिया है। और गौर कीजिए, Uttarakhand में भाजपा की राजनीति दलित पिछड़े के साथ साथ महिलाओं को आगे लाने की दिशा में बढ़ती जा रही है। आप विधानसभा चुनाव के पहले और बाद से अब तक के समयकाल को ध्यान से देख लीजिए, उसमें बदलाव को देख लीजिए। वैसे अगर मौजूदा समय को देखेंगे तो Uttarakhand राज्यसभा की तीन सीटों में से दो भाजपा के पास है और तीसरी सीट जो खाली हो रही है यह भी कांग्रेस के पास है, जिसका प्रतिनिधित्व कांग्रेस के Pradeep Tamta कर रहे हैं। इस सीट के लिए 10 जून को चुनाव होना है। कांग्रेस Uttarakhand में इस सीट के लिए उम्मीदवार घोषित नहीं कर रही है, जैसे कि अब तक की सूचना आ रही है। और वैसे भी कांग्रेस के पास संख्या बल नहीं है, इसीलिए भी वो अगर उम्मीदवार खड़ा भी करती है तो उसके बहुत ज्यादा कोई परिणाम बन नहीं रहे। इस तरह से यह तय ही है कि राज्यसभा की तीसरी सीट भी भाजपा के हिस्से में आ रही है। इस तरह से 10 जून के बाद तीनों राज्यसभा और पांचों लोकसभा की सीट भाजपा के कब्जे में होगी। Uttarakhand में ऐसा पहली बार होने जा रहा है जब प्रदेश की ओर से कांग्रेस का कोई भी प्रतिनिधित्व संसद में नहीं होगा। और भाजपा ने 2024 की तैयारी भी शुरू कर दी है। Kalpana Saini के नाम का ऐलान इसी दिशा में उठाया गया एक बड़ा कदम है। इसीलिए देखना होगा कि प्रदेश में कांग्रेस का गिरता ग्राफ कहां पर जाकर रुकता है और प्रदेश कांग्रेस के नेता इस हकीकत को कितनी जल्दी समझ पाते हैं। नमस्कार, आप बने रहे मेरे साथ।